यदि धरती पर मौजूद सभी जीव जंतुओं, पशुओं, मनुष्यों की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा उम्र कछुओं की होती है। आज हम कछुओं के बारे में आपको इक्कीस रोचक तथ्य बताने जा रहे हैं।
कछुए पिछले 20 करोड़ सालों से धरती पर रह रहे हैं। वैज्ञानिकों को इनका जो आखिरी जीवाश्म मिला है वो 12 करोड़ साल पुराना है। ये सांप, छिपकली, मगरमच्छ और पक्षियों से पहले धरती पर आए थे।
दोस्तों, ऐसा ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और एक लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।
हर साल 23 मई की विश्व कछुआ दिवस मनाया जाता है।
एक turtle टर्टल्स होता है, लेकिन turtle टर्टरिस नहीं होता है। और अच्छे से समझाता हूँ। सभी रंगने वाले और कवच वाले जीव जो चलनी परिवार से संबंध रखते हैं उन्हें turtle कहते हैं और स्थलीय कछुओं को टर्टरिस कहते हैं।
टर्टल्स कहते हैं।
कछुओं की तीन सौ अठारह से ज़्यादा प्रजातियां इस धरती पर मौजूद है। इनमें से कुछ स्थल पर और कुछ जल में रहती है। बहुत सी प्रजातियां विलुप्ति की कगार पर है। कछुए के लिंग का पता लगाना इतना आसान भी नहीं है जितना आप सोचते हैं। इनके छाती का कवच सबसे आसान तरीका है नर और मादा की पहचान करने के लिए। अक्सर नर कछुए मादा से थोड़े लंबे और इनकी पूंछ भी मादा से लंबी होती है। ये सही से सेक्स भी करते हैं। कछुए जितने गर्म मौसम में रहेंगे उनके कवच का रंग उतना ही हल्का होगा। जितना कछुए के कवच का रंग गहरा होता है वो उतना ही ठंडे इलाके में रहते हैं। प्राचीन रोमन मिलिट्री कछुओं से बहुत प्रभावित हुई थी। कछुओं से ही उन्होंने लाइन बनाना और ढाल के सिर के ऊपर रखना सीखा ताकि दुश्मन से सुरक्षित रहा जाए। कछुए के अंडे कछुए अंडे के सहारे नए बच्चे पैदा करते हैं। मादा कछुए पहले मिट्टी खोदते हैं, फिर वहां एक बार में एक से तीस अंडे देते हैं। अंडों से बच्चे निकलने में नब्बे से एक सौ बीस दिन लग जाते हैं। दोस्तों, कछुए अपने आकार की वजह से सेक्स के लायक होते हैं, ना कि उम्र की वजह से। सेक्स करने के लिए इनका छाती का कवच बहुत भूमिका निभाता है, जो कि मादा का बिल्कुल सीधा और नर का थोड़ा घुमावदार होता है। कछुओं के मुंह में दांत नहीं होते, बल्कि एक तीखी प्लेट की तरह हड्डी का पट्टा होता है जो भोजन चबाने में इनकी सहायता करता है। कछुओं को अपने कवच में छुपने से पहले फेफड़ों को खाली करना पड़ता है। छिपने से पहले आप उन्हें सांस छोड़ते हुए सुन सकते हैं। 1968 में सेवियर सन का पहला यान चांद का चक्कर लगाकर वापस धरती पर लौटा था। इसमें कछुओं को भी बैठाया गया था।
वापस आने पर पता चला कि कछुआ का वजन टेन परसेंट कम हो गया है। कछुए ठंडे खून वाले होते जीव हैं। ठंडे में इनका शरीर जम जाता है और ये शीत निंदा में चले जाते हैं। कुछ खास तरह के कछुए अपने पिछवाड़े से भी सांस ले सकते हैं। समुद्र की कछुआ का कवर सेंसिटिव होता है। यहाँ से हर रगड़ और खरोंच का महसूस कर सकते हैं। कुछ कछुए 150 या उससे ज़्यादा साल तक जीवित रह सकते हैं। एक हरित नाम का कछुआ जिसके देखभाल चार्ल्स डार्विन इंसान को बंदर की औलाद बताने वाला धारा 1835 में की गई थी, उसकी मौत 2006 में ऑस्ट्रेलिया के चिड़ियाघर में हुई। भारत में समय इसका उम्र 175 साल रही होगी। आप लोग तो जानते ही हैं कछुए बहुत धीमी गति से चलते हैं। ये धरती पर सीधे सबसे स्लो एनिमल है। लगभग सभी कछुए 270 मीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलते हैं। Guinness book of world records के अनुसार अब तक किसी कछुए की अधिकतम स्पीड 11 इंच प्रति सेकंड यानी 1 किलोमीटर प्रति घंटा दर्ज की गई है। कछुए सिर्फ सेक्स करते समय ही फूफकार जैसे आवाज़ निकालते हैं, वैसे आमतौर पर कोई आवाज़ नहीं निकालते। जुरासिक पार्क फिल्म में जो डायनासोरों की आवाज़ है वो असल में कछुआ की सेक्स करते समय निकलने वाले आवाज़ है। अभी धरती पर जो सबसे ज़्यादा उम्र का जीवित प्राणी है वो है जॉनथन नाम का कछुआ है। जब ये 50 साल का था तब सेंट हेलेना के गवर्नर को अफ्रीका के एक छोटे से टापू के तरफ गिफ्ट में मिला था। आज ये 187 साल का है और स्वस्थ हालत में है। इसकी लंबाई 45 इंच और ऊंचाई 2 फीट है। ये यहाँ इतना प्रसिद्ध है कि सेंट हेलेना के 5 सेंट के सिक्के के पिछले भाग पर इसकी तस्वीर है।
दोस्तों अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करिएगा ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो आप लोग सभी दिन देख सके।
ताकि
दोस्तों हम इस चैनल पर ऐसा ही नॉलेजेबल वीडियो रोज अपलोड करते हैं। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।
नमस्कार फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, एक लाइक जरूर करिएगा।